कि इनके सपने थे कि हम वर्दी ही पहने। इस फौज की और एयरफोर्स के चक्कर में लोगों ने दूसरी नौकरियाँ छोड़ दी। सिर्फ मोदी के नाम पर जो वोट जीत रहे हैं, तो उनसे कहना चाहता हूँ कि जल्दी वो भी agniveer की तैयारी करें। उनको यही युवा agniveer बनाएंगे।
इतने माँ सरस्वती 24 घंटे में एक बार जिह्वा पे बैठते हैं। मोदी जी तो पहले कह, कह चुकी मैं तो झोला उठाऊंगा चल दूंगा, तो वो, वो सच ना साबित हो जाए, आपका झोला ये उठवाने के लिए तैयार है। क्योंकि जब देश का युवा, जब देश का युवा अंगड़ाई लेता है तो देश का सिंहासन डोलता है।
स्टेडियम के अंदर वो दौड़ता था। जब ये मोदी जी ने ये भर्ती कैंसिल कर दी तो उसने उस स्टेडियम के अंदर लिखा ज़मीन के ऊपर कि पूज्य पिताजी, मैं इस जीवन में आपकी सैनिक बन करके देश की सेवा नहीं कर पाया, लेकिन मैं अगले जन्म में जरूर सैनिक बन करके देश की भी सेवा करूंगा और आपकी भी सेवा करूंगा। और उसने
भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय।
और।
अंतिम संघर्ष यही कहते हुए सेना अभ्यर्थी पहुंचे हैं जंतर मंतर पर और यहाँ पर पुरानी भर्तियों को लेकर मांग चल रही है और News Tak ने भी इस मांग को काफी बार दिखाया है। छात्रों की कहानियां आपको आप तक पहुंचाई हैं कि कैसे कई जो छात्र हैं, कईयों का एयरमैन का अगर हम कहें तो वहां पर जोइनिंग लेटर कई छात्रों को नहीं मिला। इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ तमाम स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं और Ravindra Fauji भी हैं। और सबसे पहले आप ही से बात करते हैं कि आप आए हैं दिल्ली खास और अलग-अलग राज्यों से देखिए कई छात्र आए हैं, अपना अपना टाइम निकाल कर सब लोग आए हैं। सबसे पहले क्या मांग है आपकी? एक साल होने वाला है agniveer की जो योजना है उसको जब सरकार ने लेकर आया था उसको एक साल हो गया है, अब होने वाला है, क्या कहना आप?
नहीं, हम तो सरकार से ये कहते हैं कि आपने अपनी योजना तो ज़बरदस्ती थोपी दी देश पे, लेकिन योजना के अलावा कम से कम ये पुरानी भर्तियाँ तो कंप्लीट करा दो। इन बच्चों का क्या कसूर है जिन्होंने तीन-तीन साल मेहनत की है। तो हम तो यही चाहते हैं कि एयरफोर्स की जो ज्वाइनिंग है वो दी जाए और आर्मी का एग्ज़ाम कराया जाए। इस मामले को लेकर हम हाई कोर्ट में भी गए, सुप्रीम कोर्ट में गए थे, वहाँ से हमारा ट्रांसफ़र हाई कोर्ट में किया गया और हाई कोर्ट ने मतलब पूरा मामला सुनकर 15 दिसंबर को फैसला रिजर्व कर लिया और उन्होंने कहा कि हम फैसला जल्दी सुनाएंगे, लेकिन आज 2 महीने से ऊपर हो गए, लगभग 2.5 महीने होने जा रहे हैं, हाई कोर्ट भी फैसला नहीं सुनाई जा दे रहा। इसका मतलब तो साफ है कि सरकार हाई कोर्ट पर भी दबाव डाल रही है, यानी सरकार बिल्कुल तानाशाही में है। अब हम करें तो क्या करें। आज ये हमने एक सांकेतिक धरना दिया है। अलग-अलग स्टेट से जो बच्चे जो लीड कर रहे हैं वो कुछ बच्चे आज आए हैं, परमिशन भी 100 ही बंदों की थी। आगे की रणनीति बना रहे हैं। अभी हमारा विचार है या तो आज से ही, कल से हम भूख हड़ताल पर बैठेंगे या कोर्ट के आगे जाकर बैठते हैं या यहाँ इस धरने को आगे बढ़ाएंगे। इस पर डिस्कस करके हम 5 बजे मीडिया के माध्यम से बता देंगे। अन्यथा आगे की जो भी रणनीति होगी, अब करो या मरो, इन बच्चों के पास यही एक लास्ट मौका है।
फिर भी अगर सरकार नहीं मानती है तो फिर इन्होंने आज जो निर्णय लिया है, आगे आने वाले समय में सरकार को भी agniveer ज़रूर बनाएंगे बच्चे।
आप भी कभी फौज का हिस्सा रहे हैं?
हाँ, मैं भी फौज में मैंने सत्रह साल देश सेवा की है और हम चाहते हैं कि जैसे आज हम पेंशन ले रहे हैं, हमारे को मेडिकल फैसिलिटी जो सब चीज़ें मिल रही है, हम चाहते हैं इन बच्चों को भी मिले। और इन्होंने परमानेंट भर्तियों की तैयारी की थी, ना कि ये चार साल के लिए। ये कोई भी इसमें से agniveer बनने वाला नहीं है। ये अपनी पुरानी भर्ती चाहते हैं और जिनकी इन्होंने पूरी प्रक्रिया पास कर ली थी। ये कोई सरकार से ज़बरदस्ती मांग नहीं कर रहे हैं, इन्होंने मेहनत की थी, मेडिकल फिजिकल पास कर लिया, उनका एग्ज़ाम होना चाहिए और जिनकी ज्वाइनिंग बाकी है उनको ज्वाइनिंग दी दी जाए। हमारी यही सरकार से मांग है।
और, और भी हमारे साथ लोग हैं, जनता ब्रिगेड पार्टी, आप अपना नाम बताइए और छात्रों को लेकर आप लोग आए हैं, अपना वक्त निकालकर सब लोग आए हैं। अग्निवीरों को लेकर एक बात और भी है कि पहले एंट्रेंस एग्जाम की बात नहीं थी कहीं, अब एंट्रेंस एग्जाम भी जोड़ दिया गया है, तो वहाँ जो है वहाँ भी दाव पेच कई और ऐड हो गए हैं। दूसरी तरफ यहाँ पर कई ऐसे छात्र हैं जो आज भी अपनी पेंडिंग भर्ती, यानी कि फ्री में भर्ती नहीं मांग रहे, भर्ती मांग रहे, अपने हक की मांग रहे हैं भर्ती। आपका क्या कहना है इस पर?
जी बिल्कुल बेटा, मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आपने हमें अपनी बात रखने का मौका दिया। ये जो गरीब के बेटे हैं, गरीब किसान मजदूर के बेटे हैं, वो एक अरमान दिल में पालते कि मुझे ये वर्दी मिले। बहुत सारे बच्चों ने अरमान पाला हुआ था और आर्मी का सिलेक्शन आसान सिलेक्शन नहीं है, ये बड़ा टफ सिलेक्शन होता है। और ये वो सारे हैडल्स पार करके आए हैं, सारी वो कठिनाइयाँ पार करके उस आज उस मुकाम पर पहुँचे थे कि शायद किसी की ज्वाइनिंग बाकी थी, किसी का मेडिकल बाकी था। कुल मिलाकर के इनके सारे अरमानों पर पानी फेर दिया। इनके गरीब माँ बाप ने अपनी ज़मीनें गिरवी रख करके, अपने गहने गिरवी रख करके, किसी माँ ने तो अपना मंगलसूत्र तक गिरवी रख करके इन गरीब के बेटों को कोचिंग एकेडमी में अपनी कोचिंग दिलाई, तब जा करके इन्होंने वो हेडल्स पार किए हैं और लास्ट में इनके भविष्य के ऊपर हथौड़ा मार दिया गया। भाई रविंद्र जी तो ये मूवमेंट चला रहे हैं पूरे देश के बच्चों के लिए, हम इनके साथ हैं, कंधे से कंधा मिला करके पूरे देश के सैनिक इनके साथ हैं। हम यही है, आज यहाँ से यह शपथ लेके जा रहे हैं, ये बच्चे शपथ लेके जा रहे हैं। इन्हीं बच्चों ने आज से पहले मोदी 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 करके हम लोगों ने भी देश के पाँच लाख पूर्व सैनिकों ने रेवाड़ी में रैली की, तब माननीय प्रधानमंत्री महोदय आपको उस कुर्सी मिली है। सैनिकों ने नींव रखी आपकी प्रधानमंत्री की, आपको इस बात का इल्म होना चाहिए। आज यही सैनिक आपसे अपील करते हैं हाथ जोड़ करके, या तो इन गरीब बच्चों को आप न्याय दे दीजिए, अन्यथा वो दिन दूर नहीं होगा। सैनिकों के दम पर आप सत्ता में बैठे हैं और यही सेना में जाने वाले बच्चे और सैनिक कहीं इस सत्ता से आपको उतारने का काम भी यही ना करें, क्योंकि देर ऊपर वाले के घर में देर है, अंधेर नहीं है। वक्त आ चुका है, ये शपथ लेके जा रहे हैं बच्चे यहाँ से कि यदि न्याय नहीं मिला तो आज यहाँ से शपथ लेके जा रहे हैं कि 2024 में कहते हैं ना माँ सरस्वती 24 घंटे में एक बार जिह्वा पे बैठती हैं। मोदी जी तो पहले कह, कह चुकी मैं तो झोला उठाऊंगा चल दूंगा, तो वो, वो सच ना साबित हो जाए, आपका झोला ये उठवाने के लिए तैयार है। क्योंकि जब देश का युवा, जब देश का युवा अंगड़ाई लेता है तो देश का सिंहासन डोलता है। और ये देश का युवा है, देश के हर कोने कोने से है और ये सैनिक भी पूरे देश में से आते हैं। हम अपील है कि आप अपनी कब्र हमसे ना खुदवाएं, ठीक है। इसलिए मोदी साहब इन बच्चों को न्याय दे दीजिए, अन्यथा 2024 में अपना झोला उठाने के लिए तैयारी कर लीजिए।
चलिए, और दिल्ली हाई कोर्ट की भी बात कर लें सर, दिल्ली हाई कोर्ट में आ, मामला जो है वो रिजर्व किया गया था, लेकिन अब तक कोई तारीख आपको नहीं मिली है और बात कहीं तक नहीं पहुंची है, कोई फैसले की तरफ नहीं बढ़ती नजर आ रही अभी।
फैसला रिजर्व तभी होता है जब सारी अपील मतलब पूरी प्रक्रिया पूरी कर ली हो और जो बहस पूरी हो चुकी होती है। जब फैसला रिजर्व करने के बाद किसी भी मामले में अभी तक ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन, पंद्रह दिन या एक महीने के अंदर फैसला सुना दिया जाता है। और हमें भी उम्मीद थी कि हमारा फैसला आएगा, लेकिन आज दो महीने से ऊपर नहीं सुनाया जा रहा है। इसके पीछे कहीं ना कहीं सरकार का दबाव है, कोर्ट पर भी दबाव है और अब ऐसे लगता है कि जैसे कोर्ट एक लंबा इंतज़ार कराएगा। इसके पीछे सरकार जो मनसा सरकार की है वो लगातार भर्तियाँ कर रही है। हालांकि उन्होंने एज का जो ड्रामा दिया था वो भी सिर्फ दिखावे के तौर पे कि हम लेंगे, दो साल की छूट देंगे, और पहली भर्ती में हमारे कुछ भटके हुए नौजवान या मजबूर नौजवान agniveer में भी गए थे और वहाँ से धक्का खा के भी वो लोग आ चुके हैं। और अब वो सारे दुखी एक बहुत लंबी प्लानिंग कर रहे हैं जिसका जल्दी ही देश के सामने खुलासा होगा।
और इस बीच आप सरकार के किसी प्रतिनिधित्व से आप मिले, किसी रिप्रेजेंटेटिव से आपने मिलकर बात करने की कोशिश की?
नहीं, सरकार से पहले रक्षा मंत्री जी से और उनसे मुलाकात हुई थी और उन्होंने बहुत लंबे चौड़े वादे भी किए थे, लेकिन वो सारे वादे जैसे चुनावी वादे होते हैं उसी तरह के वादे वो मतलब एक झूठे वादे निकले और उन्होंने अब सुनना ही बंद कर दिया। कोई भी एमपी एमएलए, वैसे तो खैर ये काबिलियत रखते नहीं हैं, आज तो मोदी के नाम से बहुत से गधे भी जीत कर रखे हैं, तो उनसे बात करने की वो ही नहीं है, क्योंकि बहुत से नेता कहते हैं कि ये ये बेरोज़गार तो बोले इनमें तो काबिलियत ही नहीं है। ये वो हैं जो दस लाख में दौड़ पास करते हैं, जब तीन सौ चार सौ का बैच दौड़ता है उसमें पाँच ही बंदे आगे आते हैं, और ये वो सारे स्पिरिट हैं जिन्होंने पूरी मेहनत और सब कुछ करके यहाँ रखे हैं। और वो अगर एक भी एमपी एमएलए मोदी जी का, एक दो की तो मैं कहता नहीं हूँ, नहीं तो ज़्यादातर सिर्फ मोदी के नाम पर जो वोट जीत रहे हैं, तो उनसे कहना चाहता हूँ कि जल्दी वो भी agniveer की तैयारी करें, उनको यही युवा agniveer बनाएंगे। इसमें दस लाख से ज़्यादा पीड़ित बच्चे हैं और अगर इनके परिवार ले लिए जाएं तो इस समय किसान, जवान और नौजवान यही देश का कर्णधार है और ये कर्णधार को मोदी जी ने जो इनकी कमर तोड़ी है, अब ये समय आने पर इस सरकार की कमर ज़रूर तोड़ेंगे।
और जैसा हम कहते हैं कि सेना में भर्ती कोई कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब जैसा नहीं है, एक इमोशन है लोगों के लिए, सपना होता है बचपन से, कभी बच्चे सपना देखते हैं।
बहुत बहुत बिल्कुल सपने की बात कही आपने। तालू गांव है हरियाणा के अंदर, वहाँ एक बच्चे का सपना था और उसने वो सपना साकार करने के लिए अपने जी जान की मतलब उसने जी तोड़ मेहनत की थी। लेकिन जिस स्टेडियम के अंदर वो दौड़ता था, जब ये मोदी जी ने ये भर्ती कैंसिल कर दी तो उसने उस स्टेडियम के अंदर लिखा ज़मीन के ऊपर कि पूज्य पिताजी, मैं इस जीवन में आपकी सैनिक बन कर के देश की सेवा नहीं कर पाया, लेकिन मैं अगले जन्म में ज़रूर सैनिक बन कर के देश की भी सेवा करूंगा और आपकी भी सेवा करूंगा। और उसने
भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की।
और उस बच्चे ने अपने प्राण त्याग दिए, उसने अपने आप को हैंग कर लिया। तो और उस बच्चे का सिलेक्शन हो चुका था।
बाकी जगह सिलेक्शन हो चुके था।
हम उनके घर गए थे, मैं और साहब वीर सिंह साहब दोनों साथ गए थे हम।
और रविंद्र जी, अब एक साल से एक साल का वक्त होने वाला है agniveer योजना जब आई और पुरानी भर्तियां, वैसे तो भर्ती की प्रक्रिया पूरी ही होने में ही बहुत वक्त लग जाता है, लेकिन उसके बाद भी जब कईयों का एग्जाम क्लियर हो गया, सब कुछ हो गया, इतना मुश्किल था सरकार के लिए देना?
नहीं, मुश्किल कुछ ही नहीं था। ये जिन लोगों की ये योजना बनाई हुई है, जो भी हमारे अधिकारी हैं जो कहते हैं कि ये विदेशी तर्ज पर बनी हुई है, विदेश से ये योजना लेकर आए हैं, तो पहले बात तो ऐसा कोई आज तक ऐसी कोई योजना नहीं आई जो पीछे पे थोपी जाए। जैसे इन्होंने पहले 2004 में पुरानी पेंशन बंद की थी तो वो आगे वालों की की थी, तो उसी तरह अगर ये आगे नई भर्तियों पर नियम लाना था इनको तो आगे भर्तियों पर लाते, पीछे वाली भर्ती कैंसिल की, बिल्कुल सरेआम गलत किया। और ये चाहते तो आराम से करवा सकते थे, लेकिन हमारे कुछ एक अधिकारी जनरल पुरी जैसे, जिन्होंने कहा कि हमारी पहले से योजना थी, हम इस पर विचार कर रहे थे, तो विचार कर रहे थे तो फिर इन बच्चों को बार बार समय क्यों दे रहे थे कि भाई ड्यू टू कोरोना रीजन बता कर बता कर इनका क्यों वेट कराए। इन्होंने कितनी नौकरियां छोड़ दी जो दूसरी नौकरी में लग चुके थे, लेकिन इनकी इनके सपने थे कि हम वर्दी ही पहने। इस फौज की और एयरफोर्स के चक्कर में लोगों ने दूसरी नौकरियां छोड़ दी और वो वेट कराते गए, और अब जब कोर्ट में मामला है तो वहाँ भी दबाव डाल रहे हैं। तो ये इसका मतलब इनका विचार ही नहीं है कि युवाओं को न्याय दें।